नमस्कार दोस्तों, Vaidik panchagavya youtube channel पर मैं Archana आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि नॉनस्टिक cookware के यूज़ से आपको कैंसर हो सकता है? जो भी प्रेग्नेंट औरतें हैं उनके लिए और उनके गर्भ में पल रहे बच्चों के लिए भी नॉनस्टिक cookware का यूज़ बहुत ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। नॉनस्टिक cookware को गर्म करने के बाद जो फ्यूम्स निकलती है वो फ्यूम इतनी डेंजरस है कि उसकी वजह से बर्ड्स में भी पॉइजनिंग और डेडली इलनेस पाई गई है। अगर आप भी अपने घरों में रोज़ाना नॉनस्टिक cookware जैसे कि नॉनस्टिक पैन, नॉनस्टिक कढ़ाई इनका यूज़ करते हैं तो ये वीडियो 100% आपके लिए है, इसलिए अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। और वीडियो शुरू करने से मैं पहले मैं आपको बता दूं कि जो भी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं उन्होंने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकॉन पर भी क्लिक कीजिए, जिससे हमारे नए नए और लेटेस्ट वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे। दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत मैं एक आंकड़े से करना चाहूँगी और ये आंकड़ा है सबसे विकसित कहे जाने वाले देश यानी अमेरिका के नागरिकों का। जी हाँ, वहाँ के 90% लोगों के खून में परफ्लोरोनेटेड कंपाउंड्स यानी कि पीएफसी और परफ्लोरो अल्काइल एसिड्स यानी कि पीएसी की पा-, पीएसी पाए गए हैं। दोस्तों, जिन लोगों को पता नहीं है उन्हें मैं बताना चाहूँगी कि फ्लोरीन एक बहुत ही जहरीली और हमारे शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक गैस है। तो अब सवाल ये उठता है कि मानव के शरीर में फ्लोरीन जैसी खतरनाक गैस के अणु आए कहाँ से? तो ये कहानी शुरू होती है 1938 से, जब रॉय प्लैंकेट नाम के एक शख्स ने ड्यूपॉन्ट नाम की कंपनी के लिए काम करते वक्त teflon की खोज की। दोस्तों, teflon एक बहुत ही अद्भुत मटेरियल है जो सामान्य तापमान पर बहुत ही स्थिर और अघर्षणशील रहता है और इसीलिए इसका उपयोग इसके बाद में सबसे पहले किया गया दूसरे विश्व युद्ध में यूरेनियम हेक्साफ्लोराइड को सुरक्षित रखने के लिए। इसके बाद 1944 में कंपनी ने इसका ट्रेडमार्क ले लिया और इसके अलग-अलग उत्पाद बनाना शुरू कर दिया। 1951 में कंपनी ने इसे खाना पकाने के बर्तनों पर चढ़ाकर नॉनस्टिक cookware बनाने की सोची, क्योंकि ये अघर्षणशील है तो खाना इसे चिपकता नहीं था। पर इस तरह से बनाए हुए बर्तनों को जब लैब में टेस्ट किया गया तब उन्हें पता चला कि ये बर्तन गर्म करने पर हाई टेम्परेचर पर, उच्च तापमान पर बहुत ही ज़्यादा जहरीली गैस छोड़ते हैं और इस बात से कंपनी डर गई और उन्होंने अपने बर्तन बाज़ार में नहीं उतारे थे। इसके बाद 1954 में फ्रांस में इसका पेटेंट लिया गया और टेफल नाम की एक कंपनी में इस तरह से बनाए हुए बर्तनों को बाज़ार में उतार दिया, इस चेतावनी के साथ कि ये बर्तन अगर हम उच्च तापमान पर गर्म करते हैं तो ये हमारे शरीर के लिए काफ़ी हानिकारक हो सकता है। बस फिर क्या था, फिर डुपोंट हो या फिर टेफल हो और, और भी कई कंपनियों ने धड़ाधड़ इस तरह से प्रोडक्शन करना शुरू कर दिया और ये नॉनस्टिक बर्तन बाज़ार में लाना शुरू कर दिया। और हम जैसे लोगों ने ये चेतावनी बिना पढ़े हुए ही उसका इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। या फिर जो लोग पढ़ते भी हैं वो ये समझ नहीं पाते हैं कि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है तो कितना हानिकारक है, या फिर इससे पहुंचने वाली हानि क्या हो सकती है, इससे होने वाले नतीजे क्या हो सकते हैं। दोस्तों, ये नॉनस्टिक बर्तन कितने हानिकारक हो सकते हैं हमारे शरीर के लिए, ये किस, किस तरह से डेंजरस है, ये, ये बात मैं आपको एक उदाहरण देके ही बताना चाहूँगी।
दोस्तों 1981 में नॉनस्टिक cookware की कंपनी में काम करने वाली दो गर्भवती महिलाओं ने फिजिकल रूप से असामान्य बच्चों को जन्म दिया और इसके बाद में जब उनका ब्लड टेस्ट कराया गया तब उसमें परफ्लोरो ऑटोनिक एसिड यानी कि PFOA की मात्रा पाई गई। और इस घटना के बाद में मैं आपको बता दूं कि कंपनी ने वहाँ पे काम करने वाली 50 से भी ज़्यादा युवा महिलाओं को काम पर से निकाल दिया गया, काम पर से निकाल दिया। उनके शरीर में जो PFOA की मात्रा है वो कम होनी चाहिए इसके लिए। तो दोस्तों ये तो एक वाक्य हो गया, इसके आगे की घटना मैं आपको बताती हूँ। सन 2004 में वहाँ पर पीने के पानी में काफ़ी मात्रा में PFOA पाया गया और इसकी वजह से इसी ड्यूपॉन्ट कंपनी को 343 मिलियन डॉलर्स का जुर्माना भी भरना पड़ा था। और इसके बाद अमेरिका में काफ़ी बड़ी बड़े पैमाने पर रिसर्च किया गया और रिसर्च में पाया गया कि वहाँ पर 90% लोगों के खून में PFOA प्रेजेंट है। दोस्तों हमारे शरीर में फ्लोरीन जैसी खतरनाक और हानिकारक गैस के अणु जाने का सिर्फ एक ही माध्यम है, वो है ये नॉनस्टिक cookware. तो यही एक ज़रिया है हमारे पेट में PFA, PFC या फिर PFOA एंटर करने का। और जैसा कि मैंने पहले बताया, ये teflon जो है ये सामान्य तापमान पर बिल्कुल निष्क्रिय रहता है, पर जब इसे गर्म किया जाता है तो करीब करीब टू हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड और उसके अबो ये छः से सात बहुत जहरीली गैसेस छोड़ता है। और इन छः गैसेस में से दो गैसेस कैंसर कारक है और बाकी की जो चार पांच गैसेस है वो सामान्य रूप से हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत हानिकारक होती है।
और जब हम इससे बने हुए बर्तन 500 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करते हैं तो उसका तेज़ी से विघटन शुरू हो जाता है और ये पहले से भी 10 गुना ज़्यादा जहरीली परफ्लोरो आइसोब्यूटेन गैस छोड़ना शुरू कर देता है।
दोस्तों इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल में जानने के लिए एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट है जो आज number one natural health website मानी जाती है। उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां पर जाकर और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इसके बारे में पा सकते हैं। दोस्तों अमेरिका में तो लोग फिर भी ब्रेड और पाव ही ज़्यादातर खाते हैं उनके मुख्य अन्न के रूप में, पर हमारे यहाँ पर तो डेली कढ़ाई और पैन का इस्तेमाल होता है। और डेली अगर हम इस तरह के नॉनस्टिक cookware इस्तेमाल करेंगे तो सोचिए अब तक हमारे बॉडी पर कितना एडवर्स इफेक्ट हो चुका होगा इस नॉनस्टिक cookware की वजह से। दोस्तों रिसर्च के अनुसार अगर हम आज और अभी से भी नॉनस्टिक cookware से cookware में बना हुआ खाना खाना बंद कर दे, फिर भी हमारे बॉडी में जो अब तक फ्लोरीन के ट्रेसेस जमा हुए हैं उन्हें निकलने में कम से कम चार से पाँच साल लग जाएंगे, ऐसा स्टडीज़ में कहा गया है। तो अगर आपको भी स्वस्थ और निरोगी शरीर चाहिए तो आज ही एल्यूमिनियम और नॉनस्टिक जैसे बर्तनों को अपने किचन से निकाल से किचन से निकाल कर बाहर कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके उतना खाना बनाने के लिए सबसे अच्छा और सेफेस्ट ऑप्शन जो है मिट्टी के बर्तन और या फिर लोहे के बर्तन, इनका इस्तेमाल करें। और इससे हमारे देश में जो लोहार और कुम्हार भाई है उनको भी तो बिजनेस मिलेगा, है कि नहीं? तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आज का हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। साथ ही साथ ये वीडियो शेयर कीजिए उनके साथ जिन्हें इसकी ज़रूरत है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।